एक बार फिर UP Police का असंवेदनशील चेहरा सामने आया है। कुछ दिन पहले ही Gorakhpur में Manish Gupta हत्याकांड और फिर Lakhimpur में हुई हिंसा को लेकर UP Police की किरकिरी हुई थी। अब Azamgarh में एक पुलिस अधिकारी का वीडियो वायरल हो रहा है। इसमें SP sahib न्याय की गुहार लगा रहे लोगों पर ही गुस्सा निकालते नजर आ रहे हैं। वायरल वीडियो में दिखाई दे रहा है कि एसपी एक व्यक्ति को पकड़ पकड़ कर खींच रहे हैं, चांटे लगा रहे हैं। मामला UP के Azamgarh जिले के रौनापार थाने का है। आज तक की खबर के मुताबिक कुछ गांव वाले अपनी शिकायत लेकर एसपी के पास पहुंचे थे। उनका आरोप है कि उनके परिवार की आठ साल की लड़की का रेप कर उसे सड़क पर फेंक दिया गया था। अस्पताल में इलाज के दौरान लड़की की मृत्यु हो गई। इसके बाद पीड़ित परिवार और कुछ गांव वाले शिकायत दर्ज करने के लिए थाने पहुंचे। उनकी कोई सुनवाई नहीं हुई। बार बार थाने के चक्कर काट कर थक चुके पीड़ित न्याय की आस में एसपी ऑफिस पहुंचे। एसपी के यहाँ शिकायत करके जैसे ही वो लोग बाहर आए तो कुछ लोगों ने विरोध जताना शुरू कर दिया। इसके बाद Azamgarh के एसपी पीड़ित पक्ष के एक युवक को हड़काने लगे, उसे पकड़कर खींचते हुए ले गए, कई थप्पड़ भी जड़ दिए। परिवार के बाकी लोग छोड़ देने की गुहार लगाते रहे, लेकिन एसपी साहब नहीं रुके। वीडियो में एसपी कहते हुए सुनाई दे रहे हैं, इतनी मार मारूंगा कि तुम्हें ठीक कर दूंगा। इतना ही नहीं, एसपी उस युवक को कॉलर पकड़कर बीच सड़क से होते हुए पुलिस अधीक्षक कार्यालय में ले गए। इस वीडियो पर सोशल मीडिया पर तीखी प्रतिक्रिया हुई। लोगों के अलावा विपक्ष भी हमलावर हो गया। समाजवादी पार्टी ने वीडियो ट्वीट करते हुए घटना की आलोचना की, दोषियों के खिलाफ सख्त कार्रवाई की मांग की। जब मामले के वीडियो वायरल हुए और हंगामा शुरू हुआ तो Azamgarh पुलिस की तरफ से स्पष्टीकरण दिया गया। दावा किया गया कि वो युवक एसपी की कार के आगे लेट गया था, कुछ लोग पत्थर मारने आ गए थे, इस वजह से उसे पकड़कर ले गए थे। Azamgarh पुलिस ने अपने ऑफिशियल ट्विटर अकाउंट से ट्वीट करते हुए लिखा, दिनांक तेरह अक्टूबर 2021 को जन सुनवाई के दौरान थाना रौनापार के कुछ लोगों द्वारा दिए गए प्रार्थना पत्र पर तत्काल एसपी Azamgarh के द्वारा मुकदमा पंजीकृत कराने हेतु आदेश दिया गया। इसके बावजूद उन लोगों द्वारा एसपी के वाहन के आगे लेट जाना व पथराव करने के प्रयास के संबंध में एसपी का आधिकारिक वक्तव्य है। Azamgarh के एसपी सुधीर कुमार सिंह ने अपना पक्ष रखते हुए कहा,
आज थाना रौनापार क्षेत्र के कुछ पुरुष और महिलाएं मुझसे जन सुनवाई के दौरान मिले थे और उनके जो एप्लीकेशन थी उस पर सम्यक सुनवाई के उपरांत मेरे द्वारा उसमें मुकदमा पंजीकृत करने का आदेश तत्काल कर दिया गया था, उन्हीं के सामने कर दिया गया था। और जन सुनवाई के उपरांत जब मैं बाहर निकला तो मेरी गाड़ी के आगे एक कम उम्र का लड़का गाड़ी के आगे लेट गया तथा कुछ और लोग पत्थर मारने के लिए सा, सामने आ गए। उसी पर मेरे द्वारा गाड़ी से उतरकर उस लड़के को वहां से गाड़ी के आगे से हटाकर अंदर ऑफिस में ले जाकर भेजा गया और उसे कुछ देर बाद समझा बुझाकर छोड़ दिया गया। इसमें कुछ लोग राजनीतिक लाभ लेने के लिए इस तरह का इस तरह का ट्वीट किया उन्होंने किया, सोशल मीडिया पर किया, इसकी कोई सत्यता नहीं है।
पीड़ितों का कहना है कि स्थानीय थाने पर लड़की के साथ दुष्कर्म की घटना की सूचना दी गई, मौत के बारे में भी बताया गया, लेकिन कोई सुनवाई नहीं हुई। इसी के बाद वो एसपी ऑफिस पहुंचे थे। बहरहाल पीड़ित परिजनों के साथ Azamgarh पुलिस के व्यवहार से एक बार फिर UP Police सवालों के कटघरे में आ गई है।
हालांकि गुरुवार 14 अक्टूबर को दोपहर Azamgarh पुलिस ने ट्विटर पर जानकारी दी कि मामले में आरोपी दीपक को गिरफ्तार कर लिया गया है और इसमें कोई भी कार्यवाही शेष नहीं है।